मधेपुरा और पूर्णिया के पूर्व सांसद व जन अधिकार पार्टी के मुखिया राजेश रंजन और Pappu Yadav पूरी तरीके से अब चुनावी मोड में आ गए हैं। आप ये कह लीजिए कि Pappu Yadav पूरी तरीके से तैयार हैं 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर। वो ताल भी ठोक चुके हैं। बिहार के पूर्णिया लोकसभा सीट से खुद चुनाव लड़ने का Pappu Yadav ऐलान भी कर चुके हैं। लेकिन पूर्णिया के अलावे Pappu Yadav की नजर Seemanchal और Koshi की सभी सीटों को लेकर है और ऐसे में Pappu Yadav अपने विरोधियों को ताकत का एहसास भी करा रहे हैं। Pappu Yadav कहते हैं कि Seemanchal और Koshi हमारा परिवार के जैसे है, हमारे घर के जैसे है और हम यहीं के बेटे हैं, यहीं के लोग हमें ताकत देते हैं, तब जाकर हम पटना और दिल्ली में लोगों की आवाज बुलंद करते हैं। Pappu Yadav अपने विरोधियों को ताकत का एहसास करा रहे हैं। पहले Pappu Yadav ने तय किया कि वो पूर्णिया लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे और ऐलान करने के बाद Pappu Yadav ने पूर्णिया में कई अलग-अलग जगहों पर विशाल जनसभा को संबोधित किए। Pappu Yadav के समर्थन में लोगों की भारी भीड़ उमड़ी, लेकिन Pappu Yadav ने अब बेचैनी बढ़ा दिया है सहरसा के पटेल मैदान में उतरकर। देखिए, सहरसा के पटेल मैदान में Pappu Yadav के ओर से विराट कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया था। Koshi भर के लोग बड़ी संख्या में पहुंचे थे और Pappu Yadav जैसे ही मंच पर पहुंचे और जब उन्होंने कहा कि वो न जात की राजनीति करते हैं न करेंगे, उनका मकसद है गरीबों का हक दिलाना, गरीबों को न्याय दिलाना, वो गरीबों के लिए लड़ते हैं, लड़ते रहेंगे। तो सामने बैठे हजारों हजार की संख्या में लोगों ने तालियों के साथ उनका हौसला अफजाई किया। राजेश रंजन और Pappu Yadav बिहार के सियासत के लिए कोई नए चेहरे नहीं हैं। बात पूर्णिया के ही कर लीजिए, पूर्णिया लोकसभा सीट से वो निर्दलीय भी चुनाव लड़े और Pappu Yadav समाजवादी पार्टी के टिकट से भी चुनाव लड़े। Pappu Yadav ने जिस दल का दामन थामा उसे प्रचंड जीत दिलाई और साथ ही साथ वो निर्दलीय तो चुनाव जीते ही जीते, मधेपुरा में जाकर भी Pappu Yadav चुनाव लड़े और वहां से राष्ट्रीय जनता दल के टिकट पर चुनाव जीतकर संसद तक पहुंचे। यानी ये कहिए कि Pappu Yadav ने न सिर्फ पूर्णिया को बल्कि अपने Koshi और Seemanchal को मजबूत बनाया और वहां के लोगों में Pappu Yadav बेटा के रूप में बनकर गए। आपको मालूम है Pappu Yadav की छवि कैसी है। भले ही Pappu Yadav पर कई गंभीर आरोप लगे हों, लेकिन बावजूद Pappu Yadav की छवि बिहार में रॉबिन हुड वाली है। Pappu Yadav गरीबों के मसीहा कहे जाते हैं और साथ ही साथ आपको यह भी मालूम है, जब भी आपदा की घड़ी आती है, ना सिर्फ Koshi और Seemanchal, चाहे बिहार का वो कोई भी जिला हो, Pappu Yadav मदद करने के लिए सबसे पहले पहुंचते हैं।
लेकिन आखिरकार ऐसी नौबत क्या आ गई कि Pappu Yadav को इस बात का एहसास दिलाना पड़ रहा है कि वो आज भी Koshi और Seemanchal में उतने ही तैयार हैं जितना पहले थे। आज भी लोगों का उतना ही समर्थन उन्हें हासिल है जितना पहले था। देखिए, लड़ाई तो इंडिया वर्सेज एनडीए के बीच 2024 में होनी है, लेकिन Pappu Yadav को अब तक किसी भी गठबंधन में जगह नहीं मिला है। Pappu Yadav हर संभव कोशिश करते हैं कि उन्हें बिहार की जो महागठबंधन है, देश की जो इंडिया अलायंस है, उस अलायंस में हिस्सा मिले, जगह मिले और वो हमेशा से विरोधी दल की तरह केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर जिस तरीके से प्रहार करते आए हैं, वो कहते हैं कि हम कहिए तो पैर पकड़ लें नीतीश जी, लालू जी और तेजस्वी जी का, हम तो चाहते हैं कि हमें इंडिया अलायंस में जगह मिले, हम चाहते हैं कि विपक्षी गठबंधन में शामिल होकर लड़े। और उन्होंने ये क्लियर कर दिया कि अब ना सुनेंगे ना सुनाएंगे, लड़ेंगे पूर्णिया से। और आपको यह मालूम है कि पूर्णिया लोकसभा सीट से जनता दल यूनाइटेड के सांसद हैं। 2014 के मोदी लहर में भी संतोष कुशवाहा वहां से सांसद बने जेडीयू के, 19 में भी जेडीयू के खाते में वो सीट गई। लेकिन इस बार टकराव है कि आरजेडी भी उस सीट से तैयारी में है, लेकिन Pappu Yadav कहते हैं कि अगर इंडिया अलायंस में जगह नहीं मिला और पूर्णिया से उन्हें चुनाव लड़ने का मौका नहीं दिया गया तो उस पूर्णिया के मिट्टी के बेटे हैं, उस पूर्णिया के लोगों के लाडले हैं, उसी पूर्णिया से लड़ेंगे। पूर्णिया में अपने ताकत का एहसास कराने के बाद Pappu Yadav ने सहरसा का रुख किया और Koshi के जो कार्यकर्ता थे बड़ी संख्या में पहुंचकर Pappu Yadav के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने का संकल्प ले रहे थे। तब Pappu Yadav इस मंच से कह रहे थे कि हम हमेशा से संघर्ष करते रहे हैं, हम इनके बलबूते संघर्ष करते रहेंगे। ये संकेत और संदेश है नीतीश जी और तेजस्वी जी को। मैं कह रहा हूं कि उन्हें समझ लेनी चाहिए कि अगर Pappu Yadav को जगह नहीं मिली और एक सीट अगर पूर्णिया नहीं मिला तो Pappu Yadav Seemanchal में खेल खराब कर देंगे। इसका सीधा फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा, क्योंकि Pappu Yadav के भी कोर वोटर वही हैं जो लालू और नीतीश के कोर वोटर हैं, जो तेजस्वी के कोर वोटर हैं। और ऐसे में Pappu Yadav अपने ताकत का एहसास करा रहे हैं, तो इसका आने वाले दिनों में बहुत बड़ा संकेत आपको देखने को मिल सकता है। फिलहाल आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।